अगर आपका बच्चा 7-8-10 साल का यानी बड़ा है तो आप उसको पेस्ट जब बनाएं तो आप एक पूरा चमच की लिमू का रस मिला सकते हैं यहाँ पहले हम छोटे बच्चों के लिए आपको बनाना सिखा देते हैं अब इस के बाद इसमें आघा ही चमच मिलाऊगी शहग का एक चमच आठा आदा चमच लिमू का रस और आदा चमच ही इसमें शहग का मिलाएंगे अब इसके बाद हम इसमें जो नेक्स्ट इंग्रिइंट मिलाएंगे वो होगा जordoन का तेरी यह भी हम लेंगे आदा ही 30 छीक हो गया यानि आटा एक चमर्च बाकी तिन्यों चीज़े एक ही क्वांच्टी की हैं यानि के आदा आदा टीक हो गया अब चार चीजों को दरना है मिक्स जब तर में मैं इसको अच्छी तरह से मिक्स करती हूँ आप लोग तरह अच्छी बच क्लिक करें उसके साथ एक बेल आइकन बनेगा बेल बेबी क्लिक करके नोटिफिकेशन ओन कर लें नोटिफिकेशन ओन होगा तो जैसे आपकी पसांद की वीडियो अप्लोड होगी आपको मैंसिक बिल जाएगा यहां मेरी बात फतम होगी और साथ ही मैंने मिक्स पर चार ल नहीं मिलाएंगे अगर आपके बच्चे छे साल के हो चुक हैं तो उसमें आप देखिएगा कि एक जुटकी से मुराग में यहां आदा चमच नहीं लोंगी तिरफ एक जुटकी ही लोंगी के देखिएगे जस्ट वान पिंच ठीक हो गया एक जुटकी मेटा सोड़ा हमने म पूरा चमच लिए तो आप पूरा चमच लिमु का रसी मिलाजीचे बहुत है अब बेस्ट बहुत ठीक बना है तो मैं इसमें शहद और मिलाओंगी यहां एक और आप्शन है कि आप इसमें दूद में मिला सकती है अगर आपको ठीक लगे और आप इसको थोड़ा सा पतला क करने के लिए कुछ चील शामिल करना चाहे को आप इसमें दूद भी शामिल कर सकती है जो कि आपको बना के दिखाना है मेरे आस्पाफ पे यहां सब अच्या है नि जिसके मैं अप्ला कर ते जिखाओं तो मैंने इसमें शहद और मिलाजे अगर आप शहद भी मिलाई तो चल तो हम आप तरीका सिखाएंगे कि करना कैंगे अगर आपके बच्चे में पहले बिता चुक्क हूँ कि छे साल के हैं तो आप सेम मैथड के साथ ये पेस्ट बना ले अगर आपके बच्चे इससे भी छोटे हैं तो आप मेठा सोटा बिल्कुल नहीं इसमें मिलाएंगी और शहर सिरफ आदा टेस्ट में लेंगी ठीक हो गया अब कुछी इस तरह से आपने हलकी हलकी से लियर इसकी बच्चों की गर्दन के उपर अप्लाई करनी है गर्दन पर फ़र से ऑप्लाई कर लीजए को शावत के साथ येदि उपर अप्लाई नहीं हो एवलाई के साफ करने के बहुंग गट मिल्क करने के पर ऑप्लाई करए येडिक्भी नहीं बच्चों की स्कील हमारे जैस है आपसे रगना नहीं तेरेक्स को बाश करदेना, क्यूकिये गर्मिया है, तो आप प्ऐले टावल के साथ मिशा नीम घरम पानी में विखू के साफ करें तो भी प्याहिए आने पूर्दस रिजर्ट में लेगा देम जरम पानी में टावल भी दोएं बच्चों की गर्दन साफ रहते हैं तो यही दफा से आप देखेंगे बच्चों की गर्दन चमक चुटी हुपीज है वो किसने भी गाली होगा देंड के अनके बच्छों की गुषलों पर भी अप्लाइ कर सकते हैं यही च्रिक आपकी छिसम पर अप्लाई कर सकते हैं कि पड़ियो साथों 20 शुटे नहीं करते हैं अब बच्चे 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 की बाता है कि आपके बच्चे की साथा का साथ है कितने छोड़ है अगर ज्यादे ही छोटे बच्चे हैं तो आपके अपने भी इस पर बाते हैं बहुत सारी हो गई है इसके साथ कि आप दोस्तों सरी ब्रस्त करती हैं चलूँ लेस्स सरफ चलने से पहले कि मेरा दूसरा चैनल सवाजी लाइबरेरी आपको स्क्रीम पे नजर आ रहा है इसी भी आप दी क्लिक करना है इसका लिंक में विडियो के एंड पे लगा दिया जैसे विडियो खतम होगी आपको एंड पे लिंक नजर आएगा सबाच चिलाएगा इसके प्लिक करके आप इसको सब्सक्राइब कर लिए और आप हम चलते हैं अपने आज के लेसन के लेसन में आपको सरफ एक एना जाएंग कि गुना पर नदामत गुना को मिटा जिते हैं इसी तरह नेकी पर उतरूर नेकी को तबाच होगी इन तो लाइनों में बहुत बड़ा सब्सक्राइब जो अगर हम समझना चाहेंगे इस पर अमल देना चाहें तो हमारी देजिकी को सभास सब्सक्राइब कोई शक्त नहीं ह हैं अगर हमें शर्मिंदी की हो नदामत हो तो देश से हो और अगर हमें देश से नदामत होगी तो हम तुबा करेंगे महीं तूबा वही कुछो होती है जब हम उसको दुबारा ना दुहराने का पक्का आईए तो पक्का बातर करें आपizer mínimo पास के तो मैं इस कुना को पीचते ना हिम्मत देख और नेकी जब भी खोरो तो उसको छुपा भी करना चाहिए यह वही है इसाब है नेकी पर सरिया में डाव अब बनाई है एक लाइक तो बनता है ना और दूसरा ये कि आप हमें इतनी बड़ी बनाई है एक लाइक तो बनता है ना और दूसरा ये कि आप हमें इतनी बड़ी दुनिया में दुबारा कैसे ढूड़ेंगे तो इसका हल ये है कि आप हमारे चैनल को सबस्क्राइब कर लीजिए और इस बैल के आइकन को क्लिक कर दीजिए इस तरह हमारे आने वाली तमाम वीडियो आप तक पहुंश आप अमीद क करते हूं क्या है